नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, पेट को सुबह के समय में साफ करने का बेहतरीन तरीका जो कभी नहीं आप सुने होंगे, अपनाइए इनको और आप फायदा उठा सकते हैं। यह है आज की जानकारी हमारी आप सभी के लिए। क्या आप जानते हो कि वर्तमान के समय में जितनी भी परेशानियां एवं बीमारी हो रही हैं उनमें से 90 प्रतिशत सिर्फ हमारे पेट के साफ नहीं रहने के कारण होती हैं। मतलब कि आधी से ज़्यादा बीमारी का कारण मात्र पेट है। लेकिन अगर इसी को साफ रखा जाए तो मानव की सभी तकलीफें दूर हो जाएंगी। आज के इस दौर में व्यस्त जीवन शैली और खान पान की गलत आदतों के कारण कई लोग पेट से संबंधित किसी न किसी रोग से पीड़ित होते हैं, जैसे पेट में गैस बनना, एसिडिटी, पेट में दर्द और जलन होना। इन सब के अतिरिक्त और एक परेशानी है जिससे कई लोग परेशान रहते हैं, वो है पेट सही से साफ न होना, जो कब्ज का रोग कहलाता है। सुबह सवेरे अच्छे से पेट साफ होना हेल्दी होने की सबसे बड़ी निशानी होती है। लेकिन समय के साथ इंसान की हर एक बात बदलती जा रही है, फिर चाहे सोना, उठना, बैठना, बात, यहाँ तक कि खान पान भी काफ़ी बदल सा गया है। समय की कमी कहें या व्यस्तता, हम अपने खान पान का ध्यान नहीं रख पाते हैं, जिस वजह से अपच की समस्या होने लगती है। हमारा पेट सही ढंग से साफ नहीं हो पाता, जो शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। इस वजह से जलन या डकार जैसी समस्या होती है। दरअसल आज हम आपको पेट साफ करने के घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं। बता दें कि कुछ ऐसे gharelu nuskhe हैं जिनका उपयोग करके आप अपच जैसी समस्या से निजात पा सकते हैं। आज आपको हम एक ऐसा तरीका बताने जा रहे हैं जिससे आप अपने पेट को सुबह के समय पूरी तरह से साफ कर सकते हो, जिसके फायदे भी काफ़ी चौंकाने वाले आपको मिलेंगे। गैस की दिक्कत से छुटकारा, किडनी की समस्या को दूर करना, पाचन तंत्र मजबूत करना। जी हाँ, यह तीन फायदे तो लोगों को सामान्य बीमारी है जो हमने आपको बताया, लेकिन इससे भी ज़्यादा लाभ इस उपाय से मिलने लगते हैं आपको। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में, पेट को साफ करने के चमत्कारिक उपायों के बारे में। थोड़ा सा गर्म पानी सुबह के समय पेट को साफ करने के लिए गुनगुना पानी को पीना होता है आपको, और उसके बाद थोड़ी देर हलन चलन करने से पेट एकदम साफ हो जाता है। यानी कि गर्म पानी पिए और इसके बाद थोड़ा टहल लें। अलसी के बीज, जी हाँ, अलसी के बीजों में काफ़ी मात्रा में पोषक तत्व होते हैं, इसीलिए रात को सोने से पहले दूध के साथ एक चम्मच अलसी का सेवन करें, जिससे सुबह पेट साफ हो जाएगा। इसके अतिरिक्त दूध के साथ आंवले का सेवन करने से भी पेट स्वस्थ रहता है। पेट की सफाई, पेट में गैस बनना, एसिडिटी, पेट में दर्द और जलन के अन्य रामबाण उपाय भी आपको बता देते हैं हम। शहद, रात को सोने से पहले एक चम्मच शहद हल्के गर्म पानी में मिलाकर पीने से अगली सुबह पेट साफ हो जाता है। पेट साफ करने में अरंडी का तेल रामबाण है। रात को सोने से पहले थोड़ा अरंडी के तेल को एक गिलास हल्के गर्म दूध में मिलाकर पीने से अगली सुबह पेट आसानी से साफ हो जाता है। नींबू का रस शहद और काला नमक। सुबह खाली पेट नींबू का रस, एक चम्मच शहद और थोड़ा काला नमक एक गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर सेवन करने से भी पेट साफ हो जाता है। नारियल पानी भी पेट साफ करने में रामबाण होता है। रोजाना नारियल पानी सुबह खाली पेट पीने से पेट साफ हो जाता है। अलसी के बीज एक गिलास हल्के गर्म दूध के साथ रात को सेवन करने से सुबह पेट बड़ी ही आसानी से साफ हो जाता है। आंवला पाउडर के सेवन से अपच की समस्या को खत्म किया जा सकता है। रोज रात को सोने से पहले एक चम्मच आंवला पाउडर का सेवन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी साबित हो सकता है। दोस्तों, सौंफ खाने से गैस और पेट में जलन जैसी समस्याओं से निजात मिलता है, इसीलिए जब कभी भी खाएं, खाने के बाद सौंफ अवश्य खाएं। कई बार ऐसा होता है कि हम न चाहते हुए भी ज़्यादा खाना खा लेते हैं, तो जब कभी भी ऐसा हो छोटी इलायची चबा लें। इलायची में पाचन क्षमता काफ़ी अधिक मात्रा में होती है। ये वाष्पशील तेल एवं पाचन विकार को दूर करने में सक्षम है। इससे आप थोड़ी ही देर में खुद को हल्का महसूस करने लगेंगे। इलायची के सेवन से बदहजमी से भी छुटकारा मिलता है, लेकिन ध्यान रखें कि गर्भवती महिलाएं इलायची का ज़्यादा सेवन नहीं करें, क्योंकि इससे गर्भपात होने का खतरा भी रहता है। तो ये थी आज की ये जानकारी जिसके सहारे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। दोस्तों, अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।